क्लास एक्स जगर फेप मैं आरेस पसाग आज आपनों को चालहा अविलेज सिक्वेटिट अन अप्लेटियो कराने जा रहा हूं चैप्टर 9.3 है यह आपका आखरी चैप्टर दिखाई दे रहा है यहां पर यह 9.3 आपको दिखाई दे रहा है यह चालहा आपका है चालहा पूट देने के लिए अपनों का बहुत बहुत धन्याद और इस वीडियो में बने रही है चलब देखते हैं इसके पहले में पोइंट्स में हैं इसके रिए पहले सबसे पहले कुछ पॉइंट्स होते हैं जिए लेटियो इस एलिवेटिड पार्ट ऑन दे प्लेन सर्फिस म रोड के सिंद ब से लिए लूक बार्ट ग्योज द्स ए में हैं बूर साग अप्न ऑप्ला स्केले से घुंद्स है वर्त देखते हैं प्ला ऑड चाल ओट मैंस प्लिए लूट मॉट Chi लूइ स यू और और महाली लीफ इस अफ ग्रेट इंपर्टेंस इन सौथन स्टेट प्यूपिल टेग दियर पूड इन फ्लेट्स एंड बावल मेड आफ दीज लीफ माइका इस यूज इन मेकिंग इलेक्रिकल एक्विपमेंट्स चलते हैं देखते हैं क्या है इसमें यह आपको प्लेटी दि नगे जो कि चारा विलेच यह यह त्याला विलेच किTube अवीन कि आपको नंगी यह यह क्यांना की ति मैंड भीवर हैं यह कापू है और यह चाला यह दिए राए है यह मैं जो है साव बैसा की चल रहा है तो इसको चलते हैं जडिदा कि अबने देख लिए हैं थोड़ा जूम करते हैं जो ठोड़ा सा जोम कर दिया है मैंने लोकेशन तो इसने यहां देखिए क्या दिया वाइध यह है मान दुर्स यह है कापू यह चाला यह यहां पर जिसकी बात कर रहे है और यह खमार है और इसके नीचे वाले पार्ट को भी देख लगते हैं जड़किया दियोगा यह नीचे वाला पार्ट है इसका यह आपका मैंड रिवर दिखाई दे रही जाते हुए यह तो राइगर है और यह तो खर्षे किया है और इधर ज्राइब देखिए द्याण से यह से वाली जग आ ऑने धर्मान जीटान फार्ट है और यह इसमें दिखा है इन्डेक्स में क्या क्या दिखा है यह दिवर्ष्क करता हुआ यह मैं दो रोड़ दिखा रख एयर व्लॉक हैट वार्टर से और यह लेकिन जादे गहले नहीं होती है इसमातर करके भी पानी बहरा जा सकता है यह आपका एक डैम दिखा रखा है, छोटा मुटा ही डैम बन पाता है ज़िलों पर जादे बुड़ा नहीं बन पाता है और यह आपका वेश्टेवल गार्डन जिसके तरही है जो महुआ से तेल निकालने का काम करती है और इसके बाद यह एक पत्ता है जिसकी बहुत बात के माहूल लीफ ही है जिस पर खाना खाने का काम करते हैं इसके बहुत सुझ माना जाता है इसके बाद यह देखिए पीटिंग आप महुआ मतलब यह महुआ को कलेक्ट कर दी वरतें कलेक्ट कर लिया अभी पूरी प्रोकरिम्ट यह महुआ भजिया गया है बिल्कुन सफेज चादर से बिल जाती है जब महँआ मीचे गिरता है तो वह चादर बहुत बढ़ियां लिखता है अब को चलिए आगे भी देखते हैं यह मेक इन बास्केट है यह बास्केट है टोकरी बनाने की कोसी से इन की और यह मुस्टली बास्टे बनाई जाती ही ब जाती है चला थादा थादर रखर शो ऑंसर बास्केट है यह बास्ट अचला बेज चाला विलेज सित्वेटीच अन्सर इस अबट एटें किलमेटर अफ नौर्थ अ धर्मांजीया गर्ध एस बिक तॉंसित नोन अफ चामार प्रम कमार तोट वेस्ट टेयु है जुट तो जोते न स्ट खोड़े।ट कर्या ठॉट दोट टीजे। शोड़ोग दोर मेर दॉट है। यह यह रोड प्रो चॉट टीजे। आप टॉर्स दॉब अ प्र दॉट ऑले ले चालासे के लिए। What did the people of Chala do to stop the water of steam? So answer, there is a steam in middle of Chala village. Every year after raining monsoon, village construct a dam over this stream. Water collected is used throughout of the airport, bathing both by villagers and their cattle. Which craftsmen lived here? So there are several craftsmen too. Some make different types of baskets, fans and trays out of bamboo and sell them. Some make and sell iron and wooden equipment for farmers and household items. What things do the villagers of Chala get from forest? So answer, villagers of Chala get plenty of things from forest to sell in market. During summer, they collect tendu leaves, mahu leaves, chard, mahua, floors, etc. to sell in local market. Several Ayurvedic medicines like dhaviya, phun, lek, dhup, etc. also are also collected from forest. The main food of Chala villagers is, kya hai inka food? So rice hai aur vegetables hai. You can write here rice. And vegetables. Second hand, on third people, on third people, on third people of the village are educated. ठोटी कैसिता है, kya ही ये ये है जोठी? Dooty is a cello well from where drinking water is available. झामने जोठी Teaching water is available. uje 말ताँममर 4 की बात लगते हैं, यहन पे माहूल आएगा. आपे माहूल आएगा. काहूल लिफ्वस्च आर योज्स थु मेक फ्लेट्ट्स अथalin में पावल. नमबर फिप्ट के बाद कर लिगी है, तो वेज़ेबल साय रहे हैं यहां पर. वेज़ेबल्स आर ग्रोन इन चालहा इन जवी सीजन. नमबर शिक्स है, दे स्वाइल अफ चालह विलेजी इस मोस्ट लेग, सैंडी और रोकी, यहां पर क्या लिखना है, सैंडी यहां नॉर्थ लिखेंगे आप. इन दे नॉर्थ पार्ट अब चालह अग्रिकल्चर में भी वेल्ट डावलाइबल्स आर अब आंसर डिटेल में चलना है लेकर के, तो में तुम मेंन शिमिलेटी इन दिजाला अ जिस्था विलेजी, जिस्था विलेज मैंने पहले पढ़ा दिया था, बच्छेशे से पहले जी नहीं था टापिक, सो आंसर रहे हां, श्वैल की बात कर लेती हूँ, इन जिस्था, इन दे ने जनर ओ प्विलेज, Channah, in most place, is sandy and rocky. On the western side is a deep layer of red soil with a deep soil on the north other at the base of the mountain is black soil. In D mindfulness, irrigation is studied by cannbas, tubes and bonds. In Chana for centuries people have been using doti, a kind of well, for irrigation. Apart from this, there is no regular method of irrigation here. Crops, Rista, like all other plains of Chhattisgarh, gets both kharip and je hemim crops, यलो क्राप बग लाम ब Prague जर्णविक क्रापू नहिसंान। कोदव कोदो दगरी ग्रीजुब्स यलो ग्राम सन प्रीम्स जर्णविक प्रीज क्राप जर्ण्विक इस ल tubra भॉन शअट हरन ररेड जर्कापान बेरे एक लंखाला कarnessी प्रे मेड मेड्हि दून elastic, 휘क्राइफ ड्रीक急 के तरिक्राइव तरिक्राइव थे से वाड्य के दिव था तरिकति ट्राइब तरिकी तरिक्राइब तछ्ताइब। by which oil of Mahua seeds, Dori, is extracted. It is not just an instrument but a symbol of brotherhood and corporation among villagers. Everyone extracts oil by tons. Oil is squeezed out by pressing seeds, Dori, between two plants. For this, a team of four or six young men from all communities takes turns in running the instrument. The owner of the Dori takes the oil extract to next time he joins to help another in extracting oil. This is a unique example of cooperation in the village. Now, come to the last question of this chapter. What do you mean by Dori? So, answer is Dori is like a well but not a deep. Its ends are tied in a square shape with Sarai wood. Water which seeps through rocks collected here. Dori's are always full of water. This is a good question. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Have a nice day. Thank you. Thank you. Thank you.